मुंगेर जिला के तारापुर विधानसभा क्षेत्र की जदयू प्रत्याशी राजीव कुमार सिंह ने अपने समर्थकों के साथ अनुमंडल कार्यालय पहुंचकर अपना नॉमिनेशन का पर्चा दाखिल किया। इस दौरान हजारों की संख्या में एनडीए कार्यकर्ता एवं ग्रामीण जनताओं ने फूल माला पहनाकर जीत के नारे लगाए। साथ ही गाजीपुर ईदगाह मैदान में एक सभा का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह, बिहार सरकार के मंत्री सम्राट चौधरी, मंगल पांडे, अशोक चौधरी, जयंत राज, संतोष सुमन, सुमित सिंह, वीआईपी पार्टी के संतोष सहनी, हाउसिंग बोर्ड के अध्यक्ष विजय सिंह, पूर्व मंत्री शैलेश कुमार, बांका सांसद गिरधारी यादव, सुल्तानगंज विधायक प्रोफेसर ललित नारायण मंडल, मुंगेर विधायक प्रणब कुमार यादव, भाजपा के एमएलसी दिलीप जायसवाल, जदयू प्रवक्ता नीरज कुमार सहित दिग्गज लोगों ने सभा को संबोधित करते हुए एनडीए प्रत्याशी राजीव कुमार सिंह को भारी मतों से विजय बनाने की अपील की। बिहपुर प्रखंड के तेरह पंचायतों में 24 अक्टूबर को होने वाले पंचायत चुनाव के लिए प्रत्याशियों द्वारा नामांकन का पर्चा भरने का सिलसिला चौथे दिन यानी मंगलवार को भी जारी रहा। बीडीओ सह आरओ सतीश कुमार ने बताया कि चौथे दिन मंगलवार को बिहपुर प्रखंड के विभिन्न पंचायतों के अलग अलग पदों के प्रत्याशियों ने नामांकन का पर्चा भरा। मंगलवार को सरपंच पद के लिए 11, पंच पद के लिए 22, मुखिया पद के लिए 13, वार्ड सदस्य पद के लिए 130 एवं पंच के लिए बिरासी महिला और पुरुष प्रत्याशियों ने नामांकन का पर्चा भरा। बिहपुर दक्षिण पंचायत से पंचायत समिति पद के लिए पूनम कुमारी, मड़वा पश्चिम से मुखिया पद के लिए मृदुला देवी, बभनगामा से मुखिया पद के लिए पंकज कुमार, लत्तीपुर उत्तर से मुखिया पद के लिए विभा कुमारी, बिहपुर मध्य से मुखिया पद के लिए मनोज कुमार लाल, हरियो बिहपुर जमालपुर पंचायत से पंचायत समिति पद के लिए मोहम्मद अरशद अली व विनोद कुमार यादव व लत्तीपुर उत्तर पंचायत से मुखिया पद के लिए मधु कुमारी ने नामांकन का पर्चा भरा। इधर बीडीओ सह आरओ सतीश कुमार ने बताया कि नामांकन का पर्चा भरने का छह अक्टूबर को अंतिम दिन है। बिहपुर में नामांकन को लेकर सुरक्षा की चाक चौबंद व्यवस्था देखने को मिली। यहाँ बिहपुर थाना अध्यक्ष राजकुमार सिंह स्वयं अपने पुलिस पदाधिकारियों और बलों के साथ मुस्तैद व सजग नजर आए। नामांकन का पर्चा दाखिल करने के बाद सभी प्रत्याशियों ने कहा कि जनता का आशीर्वाद उनके साथ है।
बिहपुर मत से मुखिया पद से चुनाव लड़ रहे हैं। नाम मनोज कुमार हुआ।
किस मुद्दे के साथ आप जा रहे हैं चुनाव के मैदान?
अ, मेरे पंचायत में सबसे ज़्यादा जल जमाव का परेशानी है और सब लोग परेशान हैं। और कहीं हम रोड पर जो है वो चमड़ा वाला चप्पल पहन के नहीं निकल सकते हैं। ऐसा स्थिति है कि मतलब बुझिए कि नरकीय है बिहपुर मत।
विभा कुमारी है। मैं लत्तीपुर उत्तर पंचायत से मुखिया पद के लिए नॉमिनेशन दिया दिए हैं। और जनता से हम आशीर्वाद चाहते हैं कि
क्या लगता है जनता देगी आशीर्वाद आपको?
जी।
पंचायत समिति बीहपुर दक्षिण जनता की सेवा करने के लिए दिए हैं, दिल से सेवा करेंगे। समर्थन हमको 90 परसेंट आज दिखाई दे रहा है।
Bhagalpur में पाँचवें चरण में नामांकन का दौर जारी है। ज़िले के नारायणपुर व बिहपुर प्रखंड में 6 अक्टूबर तक सभी पदों के प्रत्याशी नामांकन दाखिल करेंगे। आज नगरपारा दक्षिण से लगातार चार बार से मुखिया पद का प्रतिनिधित्व कर रहे बैरिस्टर सिंह की पत्नी बबीता देवी ने नामांकन दाखिल किया। नामांकन दाखिल कर प्रखंड कार्यालय से बाहर आए प्रत्याशी बबीता देवी का ग्रामीणों ने जमकर स्वागत किया। बबीता देवी ने कहा कि अपने पंचायत में हमने लगभग काम किए हैं, जो काम बचे हैं इस बार सभी पूरे हो जाएँगे। वहीं बैरिस्टर सिंह ने कहा कि जनता ने लगातार चार बार साथ दिया है, इस बार भी जनता हमारा पूरा साथ देगी। अपने पंचायत में नाली गली के सभी काम पूरे हो चुके हैं, कुछ जगह ज़मीन विवाद के कारण पूरा नहीं हो पाया है, इस बार उसे पूरा कर लिया जाएगा।
बबीता देवी मुखिया पद से।
किस पद के लिए? पंचायत?
नगरपाड़ा दक्षिण।
नगरपाड़ा दक्षिण। क्या काम रह गया था बाकी फिर आप खड़े हुए?
काम सब तो किए हैं और जो बाकी है करेंगे।
क्या लगता है सहयोग मिलेगा जनता का?
जनता का सहयोग मिलेगा तो काम करेंगे ज़रूर। बीस साल से किए हैं काम।
फिर से इस बार नामांकन।
जितना गली नली था लगभग पूरा हो गया था लेकिन कुछ ज़मीन विवाद के चलते रुका हुआ है। फिर फिर जब जीतेंगे तो फिर दूसरा वही काम।
लगातार 20 साल से जनता का सहयोग मिल रहा है, क्या लगता है इस बार?
जनता का पार प्यार है और क्या है? जनता ने दिया है जनता के लिए किए हैं जनता के लिए मरे हैं जनता आशीर्वाद देगा।
मिलेगा सहयोग?
सहयोग मिलेगा पूर्ण सहयोग मिलेगा। मैं पूर्व मुखिया हूँ और लगातार प्रतिनिधि करते आ रहा हूँ मुख्यालय का प्रतिनिधि किया हूँ आज तक।
Bhagalpur के नौगछिया से चौंकाने वाली एक खबर सामने आई है। यह सब सुनकर कुछ समय तक आपको भी विश्वास नहीं होगा, लेकिन अपने बेटे को देखने की चाहत में एक मां की तड़प देखकर अब हर लोग हकीकत जानने को बेताब है। बताया जा रहा है कि नौगछिया के परबत्ता थाना क्षेत्र के गोनरचक में 11 साल के लवकुश को इसी साल अप्रैल महीने में सांप ने काटा था। इस संबंध में लवकुश की माता माला देवी ने बताया कि सांप के काटने के बाद अंधविश्वास की गिरफ्त में आकर उसका झाड़ फूंक भी करवाया, लेकिन जब इससे भी फायदा नहीं हुआ, अब बच्चों को मृत समझकर मान्यता के अनुसार दोनों बच्चों का अंतिम संस्कार न करवाकर उसे नदी में बहा दिया गया। वहीं मृत बालक की मां आभा देवी ने बताया कि घटना के बाद उन्होंने मान लिया था कि अब उनके बच्चे इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन इस बीच घटना के कुछ दिन बाद ही बंगाल से एक आदमी का फोन आता है, जिसमें उनके बच्चों की जिंदा होने की बात बताई जाती है। देखते ही देखते माता पिता की दिल की धड़कनें तेज हो गई। बच्चे के माता पिता अपने कलेजे के टुकड़ों को खोजने में लग जाते हैं। अक्षय की मां आभा देवी की माने तो काफी खोजबीन के बाद भी जब वो अपने बेटे को नहीं खोज पाई तो वह अपने परिवार वालों के साथ मिलकर मदद के लिए नौगछिया पुलिस के पास कई दफा गई, लेकिन पुलिस से उन्हें कोई मदद नहीं मिली। जिसके बाद दोनों बच्चे माता पिता अपनी आंख के तारे बच्चों को खोजने की फरियाद लेकर डीआईजी सुजीत कुमार के दफ्तर पहुंचे। वहीं मामला काफी अहम और भावनात्मक होने के कारण डीआईजी सुजीत कुमार ने पूरे मामले की जांच कर जल्द रिपोर्ट देने के लिए नौगछिया के एसपी सुशांत कुमार सरोज को निर्देशित किया है। इस अजीबोगरीब घटना के बाद दोनों बच्चों के माता पिता ने बताया कि बंगाल से फोन करने वाले शख्स ने पहले उनके बेटे की जिंदा होने की बात बताई थी, लेकिन जब उन लोगों ने उस पर संदेह जताया तो वीडियो कॉल कर और वॉइस रिकॉर्डिंग के माध्यम से दोनों बच्चों के जिंदा होने का साक्ष्य दिया गया। वहीं अक्षय की मां आभा देवी और लवकुश की मां माला देवी ने कहा कि जिस नंबर से फोन आया था उस नंबर पर ही दोबारा फोन कर कई बार पुनः संपर्क करने का प्रयास किया गया, लेकिन फोन नहीं लगा। ऐसे में माता पिता का चिंता बढ़ना लाजमी है और ऐसा हुआ भी। पैसों की किल्लत और घर में कोई पढ़ा लिखा नहीं होना भी एक अलग परेशानी थी। इसी वजह से बच्चों को खोजने में जद्दोजहद करनी पड़ रही है।
बच्चा बनो मरिए गेल छै आब फेरो बच्चाके चीर फाड़ करबेबै मरला पर। ताहि लऽ कऽ हम गंगा जी दहाय देलियै।
तकर बाद तकर बाद की की तोरा लग जानकारी एलो छै बच्चा के लेकर?
जानकारी भेलै एहि लऽ कि बीस दिना भेलै ने बीस दिनाके बाद हमरा मैसेज अयलै कि रिकॉर्डिंग अयलै कि जिसका बच्चा है परिवार में मिल जाइए तो आप ले जाइए।
हूँ कहाँ से मैसेज एलो?
अथी बंगालसँ सोलह वला पर अयलो छै।
की मैसेज? हाँ। की ओहिमे की देखबै रहे?
ओहिमे बच्चाके फोटो देखाय रहै।
हूँ।
नेट पर कि इएह बच्चा छिकै जकर बच्चा छिकै एहने परिवारमे मिले तऽ लए जाइए।
पहचानलो?
हाँ।
थोड़े बच्चा छियै?
हाँ।
वहाँ जा जाके पता नहीं करलो?
पता नहि करलो छियै।
कहने?
पता नहि हमरा सनी डर लागै छै कन्ने जैतियै ओहि खातिर पता नहि के लिए यहाँ प्रशासन खोजै तऽ खोजै।
हूँ।
bhagalpur पहुंचे बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का एनडीए कार्यकर्ताओं ने जोरदार स्वागत किया। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मायागंज अस्पताल में एक और सीटी स्कैन मशीन लगाई जाएगी, इसकी प्रक्रिया चल रही है। इसके अलावा मेडिकल कॉलेज अस्पताल में एनाटॉमी, एफएमटी, बायोकेमिस्ट्री और अन्य विभागों के डॉक्टरों को पूर्णिया मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेजा गया था, उनकी जल्द ही वापसी होगी। यह मेडिकल कॉलेज के व्यवस्थाओं में बदलाव कुछ जरूरी कार्यों के लिए किए गए थे। अस्पतालों में बेडों की संख्या भी जल्द बढ़ेगी।
और आगे आने वाले किसी भी संभावित खतरे से या संभावित संभावनाओं से लड़ने के लिए पूरी तैयारी स्वास्थ्य विभाग के द्वारा की जा रही है। हम अस्पतालों के अंदर बेडों की संख्या भी बढ़ाने वाले हैं, सुविधाओं का भी विस्तार कर रहे हैं, साथ ही चिकित्सक, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ्स की नियुक्ति का भी काम कर रहे हैं। और आगे आने वाले नौ महीने के अंदर राज्य में बीस हजार से अधिक केवल एएनएम की नियुक्ति राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा और भारत सरकार के एनएचएम कार्यक्रम के तहत किया जाएगा।
विकास को मुंह चिढ़ाती ये तस्वीर है पीरपैंती से गोड्डा होते हुए देवघर जाने वाली मुख्य सड़क स्थित बाराहाट बाजार की। सड़क पर इतने बड़े बड़े गड्ढे हो गए हैं कि मामूली बारिश होने पर भी इस रोड पर चलना दुश्वार हो जाता है। अगर ज़्यादा बारिश हो जाए तो नारकीय स्थिति हो जाती है। इस पानी भरे गड्ढे नुमा रोड पर हर रोज दुपहिया वाहन सवार गिरकर चोटिल हो रहे हैं। पैदल यात्रियों की परेशानियों का तो विवरण ही नहीं किया जा सकता है। इस बाजार में बिहार और झारखंड दोनों राज्यों के लोग खरीदारी करने आते हैं। परेशानियों को देखते हुए लोगों ने संबंधित अधिकारियों से इसे जल्द मरम्मत कराने की गुहार लगाई है। मंगलवार को आगामी दुर्गा पूजा को लेकर गोलाडीह थाना अध्यक्ष आशुतोष कुमार की अध्यक्षता में पूजा समिति एवं कमेटी के अन्य सदस्यों के साथ शांति समिति की बैठक आहूत की गई। सभी लाइसेंसधारी और कमेटी के अन्य सदस्यों के बीच बैठक में सर्वसम्मति से यह निर्णय लिया गया कि पूर्व में अनुज्ञप्ति के अनुसार ही विसर्जन जुलूस के मार्ग का उपयोग करे। विसर्जन जुलूस के मार्ग में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया जाएगा। वहीं थानाध्यक्ष ने कहा कि कोई भी कमेटी के सदस्य सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन नहीं करेंगे और डीजे बजाने पर पूर्ण पाबंदी रहेगी। नवरात्रि को लेकर नाथनगर के विभिन्न पूजा स्थलों पर मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित कर विधिवत पूजा आराधना की जाती है, जिसको लेकर मंदिर समिति और पूजा समिति के सदस्य लगातार तैयारियों का जायजा ले रहे हैं। वहीं कई जगहों पर पूजा पंडाल भी बनाने में लोग जुटे हुए हैं। खास बात यह है कि नाथनगर के नरगा स्थित महाशय ड्योढ़ी मां दुर्गा मंदिर में इस वर्ष प्रतिमा स्थापित नहीं की जा रही है। मंदिर समिति के सदस्यों ने बताया कि कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया गया है। वहीं बाबा मनस्कामना नाथ मंदिर, स्वर्णकार दुर्गा मंदिर, तैलिक दुर्गा स्थान, पासीटोला, मोहनपुर समेत कई जगहों पर मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित कर पूरी श्रद्धा और निष्ठा से मां की आराधना की जाएगी। नाथनगर सार्वजनिक पूजा समारोह समिति अध्यक्ष पप्पू यादव ने लोगों से सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश का हर संभव पालन करने की अपील भी की है। रजौन उच्च विद्यालय धोनी में विद्यालय की मासिक पत्रिका ज्ञान प्रभात का विमोचन विद्यालय के शिक्षक एवं छात्रों द्वारा किया गया। पत्रिका का मुख्य विषय चुनाव रखा गया है। संपादक डॉक्टर मिथिलेश कुमार ने बताया कि यह पत्रिका प्रोजेक्ट बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय एवं इंटर स्तरीय राष्ट्रीय विद्यालय धोनी के शिक्षकों एवं छात्र छात्राओं के सहयोग से संयुक्त रूप से प्रकाशित की जाती है। इस बार पत्रिका में पंचायत आम चुनाव के मद्देनजर पत्रिका में भी चुनाव विषय पर छात्र छात्राओं की लेखनी को प्रस्तुत किया गया है। प्रिंसिपल कुमार दिनकर ने बताया कि पत्रिका में चुनाव की महत्ता को रेखांकित किया गया है। शिक्षा और खेल के साथ साथ बच्चों की रचनात्मक क्षेत्र में स्कूल के बच्चों की उपलब्धियों को प्रकाशित किया गया है। प्रोजेक्ट बालिका उच्च विद्यालय धोनी के प्रभारी प्रधानाध्यापक चंदन रानी ने इस अवसर पर कहा कि पत्रिका के माध्यम से बच्चों को अपनी सृजनता प्रदर्शित करने का अच्छा मंच मिल जाता है। पत्रिका के मुख्य संपादक डॉक्टर मिथिलेश कुमार है। विमोचन के दौरान विद्यालय के शिक्षक कृष्णदेव कुमार सिंह, राकेश रंजन, पूजा झा, डॉक्टर अर्चना, पवन पंडित, रीना कुमारी, बिंदु कुमारी, गुंजा कुमारी सहित अन्य शिक्षक एवं छात्र छात्राएं मौजूद थे।